पाठ दो, कुंडलियाँ, Giridhar kavirai, पार्ट एक। पार्ट एक में कुंडलियाँ एक, दो और तीन ही दिया गया है। कुंडलियाँ Giridhar kavirai की नीतिपरक कुंडलियों में हमें सद्व्यवहार की और सद्व्यक्ति बनने की शिक्षा दी जाती है, जो संसार के प्रत्येक मनुष्य के लिए अनिवार्य है। लोक व्यवहार के संबंध में इन्होंने स्पष्ट शब्दों में नीतिपरक उक्तियाँ कही हैं। ये रीतिकालीन कवि हैं। लाठी में गुण बहुत हैं, सदा राखिए संग। गहरी नदी नारी जहाँ, तहाँ बचावे अंग। तहाँ बचावे अंग, झपट कुत्ता कहे मारे। दुश्मन दावा गिर होए तिन्हु को झारे। कहे Giridhar kavirai, सुनो हो दूर के बाठी, सब हथियार छोड़ के हाथ में लीजिए लाठी। तो लाठी तो आप लोग जानते ही हैं शब्दार्थ में। गहरी का मतलब है गहरा गड्ढा, नदी का अर्थ नदी, नारी का तात्पर्य नाली और अंग का मतलब है शरीर। झपटी झपट कर, दुश्मन दुश्मन, दावागीर जो दावा करने वाले लुटेरे होते हैं, तिन्हु उनको झारे झपट कर मारते हैं। कह गिरधर दूर के बाटी, दूर के बाटी धूल में यात्रा करने वाले, सब हथियार छाणी छोड़कर हाथ में लीजिए लाठी। तो कवि कहते हैं कि लाठी में बहुत से गुण हैं, इसे सदा यात्रा के दौरान सदा अपने साथ रखना चाहिए। कहीं पर गड्ढा आने पर लाठी से हमारे शरीर का संतुलन बना रहता है और हम गिरते गिरते बच जाते हैं। कहीं रास्ते में नदी पड़ जाए तब लाठी से पानी की गहराई का अनुमान लगाया जा सकता है। जब चलते हैं तो नदी में अपनी लाठी पहले लगाएँगे तो उसका अनुमान लगाया जा सकता है। और नाली, नारी जहाँ, तो अगर बीच में कहीं नाली आ जाती है तो लाठी पर शरीर का भार डालकर आसानी से उसे पार किया जा सकता है। इस तरह हमारे शरीर की लाठी सुरक्षा करती है।
कवि के समय में आजकल की तरह कार, बस, रेल, हवाई जहाज़ जैसे यात्रा करने के साधन नहीं थे, अपितु पैदल यात्रा ही की जाती थी और उस यात्रा में लाठी बहुत सहायक होती थी। यदि कोई कुत्ता, झपटी कुत्ता का हमारे, कोई कुत्ता मार्ग में बाधा बन रहा हो अथवा आपके ऊपर झपटे तो लाठी से मारकर उसे भगाया जा सकता है। दुश्मन दावागीर होए, मार्ग में यदि कोई दुश्मन मिल जाए, उसको भी लाठी के सहारे अपनी रक्षा की जाती है, की जा सकती है। कह Giridhar kavirai सुनो हो दूर के बाठी। कबीरदास जी कहते हैं कि अरे धूल भरे मार्ग में यात्रा करने वाले यात्री, एक बात ध्यान से सुनो। सब हथियार न छाड़े, हाथ में लीजिए लाठी। अन्य हथियारों से लाठी अधिक लाभकारी है, अतः सब हथियार छोड़कर हाथ में लाठी लेकर यात्रा करनी चाहिए। तत्कालीन हथियार तलवार, चाकू आदि थे जो केवल लड़ाई में काम आ सकते थे, परंतु लाठी तो मार्ग के सभी व्यवधानों को दूर करने में सहायक होती है। अतः यात्रा के दौरान लाठी का विशेष महत्व है। कुंडलिया दो, कमरी थोरे दाम की, बहुते आवे काम। खासा मलमल बाफ्ता उन पर राखे मान, उन पर राखे मान। बंद जह आड़े आवे, बकुचा बांधे मोट, रात को झारी बिछावे। कह Giridhar kavirai मिलत है थोरे दमरी, सब दिन राखे साथ बड़ी मर्यादा कमरी। कमरी हाथ का कता बना एक साधारण छोटा सा कंबल। थोरे दाम, कम दाम की सस्ती, खासा उत्तम प्रकार का एक कपड़ा होता है। बाफ्ता महँगा वस्त्र मलमल होता है। और मान मर्यादा, बकुचा कहते हैं गठरी को और दमरी कहते हैं एक पैसे का आठवां भाग। तो कवि कहते हैं कि काली कमरी थोड़े से पैसे में मिल जाती है, कमरी थोड़े दाम की। आ, बहुत आवे काम, लेकिन उसके बहुत फ़ायदे हैं, बहुत लाभ हैं। खासा मलमल बाफ्ता उनका राखे मान। घर में भी और यात्रा के दौरान भी वह बहुत काम आती है। खासा मलमल और बाफ्ता जैसे मूल्यवान कपड़ों की धूल पानी आदि में उसकी रक्षा भी कमरी में लपेटकर हो सकती है। अर्थात जो हमारे महंगे कपड़े हैं उनको हम उस कंबल में बांध के रख दें तो वो कपड़े ख़राब नहीं होते हैं। उनको राखे मान बंद जय आड़े आवे, उन सब चीज़ों को उनका सम्मान करती है, उनको संभाल के रखती है। जहाँ कहीं समस्या आ जाती है वहाँ भी कमरी काम आती है। कपड़ों को उसमें बांधकर गठरी बनाई जा सकती है, बकुचा बांधे मोट कि उसकी गठरी बनाई जा सकती है। रात को झाड़ी बिछावे और रात पड़ने पर उसे झाड़ कर बिछाया जा सकता है और उस पर आराम से सोया जा सकता है। कह Giridhar kavirai मिलत है थोड़ी दमरी। कबीरदास जी कहते हैं कि कमरी बहुत सस्ती मिल जाती है, उसे हमेशा अपने साथ रखना चाहिए। सब दिन राखे साथ बड़ी मर्यादा कमरी, क्योंकि इस छोटे से कंबल का बड़ा ही लाभ होता है। कुंडलिया तीन। गुण के गाहक सहस नर, बिन गुण रहे न कोय। जैसे कागा कोकिला शब्द सुने सब कोय। शब्द सुने सब कोय, कोकिला सबे सुहावन। दोऊ को एक रंग काग सब भय अपावन। कह Giridhar kavirai सुनो हो ठाकुर मन के, बिन गुण लहे न कोय, सहस नर गाहक गुण के। गुण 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 के गाहक, गुणों का आदर करने वाले। सहस सहस्त्र थाउजेंड, दो दोनों काग कौवा। कवि कहते हैं कि गुणी व्यक्ति का हर स्थान पर सम्मान होता है। गुण के गाहक सहस नर बिन गुण लहना की गुणी व्यक्ति का हर स्थान पर सम्मान होता है। अतः हमें अपने अंदर गुणों को बढ़ाना चाहिए। गुणों को चाहने वाले हजार लोग होते हैं, पर बिना गुणों वाले व्यक्ति को कोई नहीं पूछता है। जैसे काका कोकिला शब्द सुने सब कोई, जिस प्रकार से कोए और कोयल की आवाज़ सब लोग सुनते हैं, पर सभी कोए की काँव काँव पसंद नहीं करते। अपितु कोयल की मीठी मधुर कूक सभी के मन को भाती है। दोऊ को एक रंग काक सब अपावन। दोनों का एक ही रंग है, लेकिन कौवे को सभी लोग अपवित्र मानते हैं। कह Giridhar kavirai, सुनो ओ ठाकुर मन के। Giridhar kavirai कहते हैं कि हे स्वयं को श्रेष्ठ समझने वालों, सुनो। बिनु गुण लहे न कोय, सहस नर गाहक गुण के। कि सुनो, हम स्वयं को कितना भी अभिमान कर लें, पर समाज में कद्र केवल हमारे गुणों की ही होती है, रूप रंग की नहीं, क्योंकि गुण स्थायी होते हैं और रूप रंग नश्वर। बिना गुणों के कोई हमारा सम्मान नहीं करता और हमें नहीं चाहता। गुणी व्यक्ति को चाहने वाले लोग हजारों हैं। अतः हमें जन्म से ही अच्छे संस्कार और गुण अपने अंदर विकसित करने का प्रयत्न करना चाहिए, तभी हम समाज में सम्मान प्राप्त कर सकते हैं। कुंडलियों का केंद्रीय भाव है। प्रस्तुत कुंडलियों में कवि ने हमें नीतिगत और व्यवहार को समझाते हुए बताया है कि लाठी एक ऐसा हथियार है जो कुत्ते को भगाने में, नाला पार करने में तथा विपत्ति के समय एक शस्त्र की भांति हमारे लिए सहायक होता है। कवि ने काले कंबल और मानव गुणों की महत्ता को भी हमें उदाहरण देकर सरल भाषा समझाने का प्रयास किया है। इस स्वार्थ में संसार में कवि ने मतलब के व्यवहार का वर्णन करते हुए ये बताया है कि यहाँ निस्वार्थ प्रेम अथवा व्यवहार करने वाले कम ही मिलते हैं। कवि ने हमें किसी पतले वृक्ष के नीचे विश्राम ना करने की भी सलाह दी है कि विश्राम हमेशा मोटे वृक्ष के नीचे ही नहीं करना चाहिए, के नीचे ही करना चाहिए, क्योंकि अगर उसके सारे पत्ते झड़ भी जाएं तब भी उसकी शाखाओं से हमें छाया प्राप्त होती है। कवि ने दूसरों की भलाई के लिए अपना सर्वस्व अर्पण करने की बात भी उदाहरण देकर भली भांति समझाई है। सभी काम सही समय पर करने चाहिए, तभी उसका परिणाम श्रेष्ठ व कला का कल्याणकारी होता है। शेष चार कुंडलियाँ मैं आपको पार्ट टू में दूंगी, क्योंकि एक ही वीडियो जब बहुत बड़ी हो जाती है तो बच्चों के लिए सुनने में बहुत असुविधाजनक हो जाती है। तो दूसरी कुंडली शेष कार्य मैं अगले आपको पार्ट टू में दूंगी। Thank you girl.